नमस्कार आप देखना शुरू कर चुके हैं महाख़बर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें शेयर करें पहले एक मात्र फुटबॉल खिलाडी हैं जिन्होंने तीन बार वर्ल्ड कप जीता उनिसो अन्ठावन उनिसो बासट और उनिसो सत्तर में वर्ल्ड कप जीतने वाली ब्राजील टीम में वो शामिल रहे उन्हें साल 2000 में फीफा के प्लेयर ऑफ दसेंचूरी का तमगा दिया गया था 21 साल लंबे फुटबॉल करियर के दौरान 1363 मुकाबले में उनके नाम 1281 गोल करने का वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम है पिछले साल सितंबर में उनके आथ की सरजरी हुई थी और एक ट्यूमर निकाला गया था उनका इलाज साव पावलो के अंस्टेन अस्पताल में चल रहा था और उन्होंने वहीं अन्तिम सांस ली पेले ने अपना फुटबॉल करियर 15 साल के उमर में सेंटोस कलब के लिए शुरू किया था डेबियो मैच में ही उन्होंने पहला गोल किया था इसके बाद अगले 19 साल तक वे उसी कलब के लिए खेलते रहे और कुल मिलाकर 643 गोल किये हाला कि सेंटोस कलब की ओर से हमेशा दावा किया जाता रहा कि उन्होंने कलब के लिए 1000 से जादा गोल किये हैं इसमें प्रदर्शनी मैचों के किये गए गोल भी शामिल है ब्राजिल फुटबॉल कंफेडरेशन और सेंटोस का दावा है कि पेले ने 1367 मैचों में 1283 गोल किये हैं जबकि फीफा का दावा है कि पेले ने 1366 मैचों में 1281 गोल किये हैं 1962 के वर्ल्ड कप में पेले 21 साल के हो चुके थे उन्होंने मेक्सिको के खिलाफ पहले मैच में बहतरीन गोल दागा लेकिन अगले मैच में चोटिल होने के बाद उन्हें साइड लाइन पर बैठना पड़ा लेकिन गरिंचा के बहतरीन प्रदर्शन के चलते ब्राजिल खिताब को डिफेंट करने में कामियाब रहा ब्राजिल के छोटे से शहर मिनास गेराईस में 23 अक्टूबर 1940 को पेले का जनम हुआ था पिता क्लब अस्तर पर फुटबॉलर थे और माँ हाउस वाइफ माबाप के अपने बेटे का नाम एंडर्सन रखा था इस नाम को रखने की वज़स के बारे में पेले अपने संस्मरन वाई सौकर मैटर्स में बताया है कि जिस वक्त मेरा जनम हुआ था ठीक उसी दोरान हमारे शहर में बिजली का बल्ब पहुँचा था मेरे माता पिता बल्ब की रोशनी से अविभूत थे उन्होंने इसे बनाने वाले थॉम्स एलवा एडिसन के सम्मान में मेरा नाम एडिसन रखा था इस तरह से पेले का नाम हो गया एडिसन पूरा नाम एडिसन एरेंटस डो नासिमेंटो था ब्राजिल में इसी तरह से नाम लंबे चोड़े रखे जाते हैं लिहाजा लोगों ने निकनेम भी चलन में आने लगा ब्राजिल में अमूमन हर इंसान के एक दो निकनेम जरूर होते हैं जिससे उसके घरवाले उन्हें बुलाते हैं एटसन जहां अपने में सिम्टा और संकोची लड़का था वहीं पेले हजारों के भीड में कैमरे के सामने सहज ढंग से मुस्कुरा सकता था एक ही आदमी के दो रूप थे दो भिन वास्तविक्ताएं एक को मैं जानता था और दूसरा नाम था बदल रहा था और मुझे डराता भी था ये पेले के शब्द हैं जिनके नाम का मतलब चमतकार होता है और यही चमतकार वो जीवन भर करते रहे फुटबॉल के जादुगर की यही कहानी रही